नमस्कार, स्वागत है आपका NATION News में। मैं हूं आपके साथ ऋतिक। पुलवामा आतंकी हमले की आज दूसरी बरसी है। पूरा देश आज एकजुटता के साथ शहीदों को याद कर रहा है। 14 फरवरी 2019 को सीआरपीएफ के काफिले पर हुए हमले में 40 जवान शहीद हो गए थे। उनकी याद में पुलवामा के लेथपुरा कैंप में एक स्मारक बनाया गया है, जिसका उद्घाटन आज किया गया। महाराष्ट्र के उमेश यादव ने यहां पर कलश सौंपा है, जिसमें सभी 40 जवानों के घर की मिट्टी है। अब इस कलश को इसी स्मारक में रखा जाएगा। तो आज पुलवामा आतंकी हमले की आज दूसरी बरसी है। 14 फरवरी 2019 को पुलवामा में आतंकियों ने जवानों पर हमला कर दिया था, जिसके बाद 40 जवान पुलवामा में शहीद हो गए थे। आज उनकी दूसरी बरसी है और आज पूरा देश, पूरा हिंदुस्तान शहीदों को नमन कर रहा है, शहीदों को नम आंखों से याद कर रहा है, उन्हें श्रद्धांजलि दे रहा है। तो वहीं पुलवामा आतंकी हमले का हम आपको फिर से बता दें कि पुलवामा आतंकी हमले की आज दूसरी बरसी है। पूरा देश जहां आज एकजुटता के साथ शहीदों को याद कर रहा है, तो वहीं नम आंखों से शहीदों को श्रद्धांजलि भी दे रहा है। 14 फरवरी 2019 को सीआरपीएफ के काफिले पर हुए हमले में 40 जवान शहीद हो गए थे। भारत के वीर सपूत 40 जवान शहीद हो गए थे इस हमले में। तो वहीं उनकी याद में अब पुलवामा के लेथपुरा कैंप में एक स्मारक बनाया गया है, जिसका उद्घाटन आज किया गया। महाराष्ट्र के उमेश यादव ने यहां पर कलश को सौंपा है, जिसमें सभी 40 जवानों के घर की मिट्टी है और अब इस कलश को इसी स्मारक में रखा जाएगा। उनकी याद में जवानों की श्रद्धांजलि के तौर पर उसे उन्हें इस तरह इस तरह की श्रद्धांजलि दी गई। उनके घर की मिट्टी को उनके स्मारक पर रखा जाएगा और आज दूसरी बरसी पर जवानों को, 40 जवानों को पुलवामा आतंकी हमले में जो शहीद हुए थे, उन्हें पूरा भारत नम आंखों से श्रद्धांजलि दे रहा है।